नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत बढ़िया चल रही होगी। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, हमने स्पेशल 50 कॉन्सेप्ट की एक सीरीज़ स्टार्ट की थी और आज उस सीरीज़ का दूसरा लेक्चर है। इस लेक्चर के अंदर मैं आपको ये सिखाऊंगा कि adjective और डिटरमिनर में क्या डिफरेंस होता है। सबसे पहले मैं आपको डिटरमिनर का बेसिक बताऊंगा, फिर adjective का बेसिक बताऊंगा, फिर दोनों में क्या डिफरेंस होता है ये सिखाऊंगा। ये एक अच्छा पॉइंट है। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि किसको adjective मानो और किसको डिटरमिनर। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम सीखते हैं डिटरमिनर होते क्या हैं। determiners ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनका इस्तेमाल नाउन से पहले किया जाता है, यानी ऐसे वर्ड्स जिनका इस्तेमाल नाउन से पहले किया जाए वे सारे वर्ड्स determiners कहलाते हैं। नाउन से पहले इनका इस्तेमाल क्यों करते हैं? क्योंकि ये नाउन को इंट्रोड्यूस करते हैं। क्या करते हैं? इंट्रोड्यूस। और इंट्रोड्यूस करके ये बताते हैं, या तो ये नाउन की पोजीशन बताएंगे या ये नाउन का नंबर बताएंगे। नंबर का मतलब नाउन कितने हैं, 10 हैं, 5 हैं, 15 हैं, 20 हैं, या ये फिर नाउन की क्वांटिटी बताएंगे, या फिर नाउन का पोजीशन बताएंगे, या फिर ये बताते हैं कि नाउन जनरल है या फिर पार्टिकुलर है। इस तरीके से ये किसी भी नाउन को इंट्रोड्यूस करते हैं। कई बच्चे सोचते हैं कि डिटरमिनर तो बहुत टफ एक टॉपिक होता है। ये बिल्कुल आसान है, क्योंकि एक इसकी सिंपल डेफिनेशन है कि ऐसे वर्ड्स जो नाउन के पहले इस्तेमाल किए जाएं वे सारे ही तो क्या कहलाते हैं, determiners कहलाते हैं। क्यों किए जाते हैं? जैसा कि मैंने समझाया, किसी भी नाउन को इंट्रोड्यूस करने के लिए इनका इस्तेमाल किया जाता है। अब ये कितने प्रकार के होते हैं, अब ये बात कर लेते हैं। determiners नॉर्मली 6 प्रकार के होते हैं। सबसे पहला है डिमॉन्स्ट्रेटिव वर्ड्स। इससे पहले मैं इसकी डेफिनेशन बता देता हूं। Determiners are the words which are used before nouns, यानी ऐसे वर्ड्स जिनका इस्तेमाल नाउन से पहले किया जाए। फिर क्या करेंगे, these are use to introduce nouns, इनका इस्तेमाल नाउन को इंट्रोड्यूस करने के लिए किया जाता है। अब बात करेंगे एक्चुअल में कितने प्रकार के होते हैं। पहला है डिमॉन्स्ट्रेटिव वर्ड्स, ऐसे वर्ड्स जो नाउन को पॉइंट आउट करने में काम आते हैं वे सारे के सारे डिमॉन्स्ट्रेटिव वर्ड्स कहलाते हैं। जैसे This, that, these, those, such, other, another, ये सारे वर्ड्स क्या कहलाते हैं? determiners, डिमॉन्स्ट्रेटिव वर्ड्स कहलाते हैं। देखो जैसे ही दिस आया, अब इसका ये मतलब नहीं है कि ये डिटरमिनर है, आपको वर्ड का फंक्शन देखना पड़ेगा, क्योंकि दिस तो प्रोनाउन भी होता है और दिस डिटरमिनर भी है। डिफरेंस क्या है? अगर ये नाउन के साथ में लिखे गए हैं, नाउन के ये बगल में है, तो फिर कहलाते हैं डिटरमिनर, लेकिन अगर ये अकेले आएंगे तो फिर क्या कहलाते हैं? प्रोनाउन। जैसे अगर मैं आपको समझाऊं, मैंने कहा दिस कार इज माइन। दूसरा एग्जाम्पल है दिस इज माय कार। देखो कार नाउन होता है, नाउन के साथ क्या आया? दिस आया। दिस क्या होता है? डिमॉन्स्ट्रेटिव वर्ड्स। किसके साथ आया? नाउन के साथ। इसको हम क्या नाम देंगे? डिटरमिनर नाम देते हैं। दिस के बाद डायरेक्ट क्या आया है? वर्ब आया है, और वर्ब के इस ओर हमेशा क्या होता? सब्जेक्ट होता। सब्जेक्ट पे कौन कौन बैठता है? या तो फिर नाउन बैठता है या फिर क्या है? प्रोनाउन। तो ये क्या बन जाएगा? प्रोनाउन। मैंने समझाने की ये कोशिश करी है कि आपको देखते ही ये नहीं मानना है कि ये तो वर्ड डिटरमिनर है, आपको वर्ड का फंक्शन देखना है। उसके हिसाब से हम ये बता सकते हैं कि कोई भी वर्ड या नाउन है, प्रोनाउन है, adjective है या फिर एडवर्ब है। ठीक है, दूसरे प्रकार का है डिस्ट्रीब्यूटिव वर्ड्स, जैसे ईच है, एवरी है, ईदर है, नीदर है। उसके बाद नंबर बताने वाले वर्ड्स जैसे वन, टू, थ्री या फिर ऑल भी है, सम भी है, मैनी है, सेवरल है, इनफ है, ए लॉट ऑफ है, और भी बहुत सारे होते हैं। वे सारे के सारे नंबर बताते हैं और क्या होते हैं? determiners होते हैं। उसके बाद लिखा है क्वांटिटेटिव वर्ड्स, यानी ऐसे वर्ड्स जो क्वांटिटी बताते हो, जैसे मच है, ऑल भी है, सम भी है, ए लॉट ऑफ है, लिटल है, एटसेट्रा। पोजेसिव, जो पोजेसिव बताते हैं, जो पोजेशन बताते हो, जैसे मैंने कहा this is my marker, my marker, marker क्या है? नाउन। ये तो हुआ पोजेशन, और किसका पोजेशन? माई। माई क्या बन जाएगा आपका? डिटरमिनर बन जाएगा। क्यों? क्योंकि मार्कर के साथ आया है और मार्कर क्या है? नाउन है। तो जैसे माई है, यूवर है, हिज है, ये तो है प्रोनाउन के बने हैं सारे के सारे। मोहन्स, मोहन्स में क्या लगाया? अपस्ट्रोफी एस लगाया। जब नाउन का आपको पोजेसिव केस बनाना होता है तो अपस्ट्रोफी एस का इस्तेमाल करते हैं।
लास्ट का है आर्टिकल्स। आर्टिकल्स भी आपके क्या होते हैं? determiners होते हैं। आर्टिकल्स क्या करते हैं? किसी भी नाउन के बारे में ये बताते हैं कि नाउन जनरल है या फिर पर्टिकुलर। ये सारी की सारी बातें किसके बारे में थी? डिटर्मिनर के बारे में। अब एक बार बात कर लेते हैं adjective क्या होता है। वैसे आप जानते भी होंगे, adjective ऐसे वर्ड्स होते हैं जो नाउन को मॉडिफाई करते हैं, उसकी विशेषता बताते हैं कि नाउन कैसा है, अच्छा है, बुरा है, गुड है, बैड है, टोल है, बिग है, स्मार्ट है, ब्यूटीफुल है, है ना, पुअर है, रिच है, ब्लाइंड है। ये सारी के सारी क्वालिटी होती हैं और क्वालिटी किस में होती? नाउन या प्रोनाउन में। तो आप समझ गए हैं कि ऐसे वर्ड्स जो नाउन या प्रोनाउन को मॉडिफाई कर दे वो क्या कहलाते? adjective कहलाते। determiners कभी नाउन या प्रोनाउन को मॉडिफाई नहीं करते, ये नाउन को इंट्रोड्यूस करते हैं और नाउन के पहले रखे जाते हैं। adjective क्या करते हैं? मॉडिफाई करते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं। मैं एक बार साइड में होता हूँ, अगर आपको उतारना तो उतार लेना, स्क्रीनशॉट लेना हो तो स्क्रीनशॉट ले लेना। ये दो एग्जाम्पल मैंने आपके लिए लिखे हैं, एक बार समझते हैं इनको। देखो, बुक्स आपका नाउन है, बुक्स आपका क्या है? नाउन है। What kind of book, old है, न्यू है, गुड है, तो रिप्लाई क्या आया? न्यू। गुड यहाँ पे किसका फंक्शन कर रहा है? सॉरी, न्यू यहाँ पे किसका फंक्शन कर रहा है? adjective का, क्योंकि इसने मॉडिफाई किया है किसको? बुक्स को। बुक्स क्या है? नाउन। और ऐसे वर्ड्स जो नाउन को मॉडिफाई करें वो adjective कहलाते हैं। लेकिन यहाँ पे जो माई है वो इसको मॉडिफाई नहीं कर रहा, वो इसको इंट्रोड्यूस कर रहा है कि ये एक्चुअल में किसका है। तो ये माई मतलब मेरा है, तो इसको हम क्या बोलते हैं? डिटर्मिनर बोलते हैं। किसके साथ आया है? नाउन के साथ। तो इन जो दो एग्जाम्पल के माध्यम से मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि नाउन के साथ में लिखा हुआ हर वर्ड कभी adjective नहीं हो सकता।
वो डिटरमिनर भी हो सकता है, या फिर नाउन के साथ लिखा हुआ हर वर्ड डिटरमिनर नहीं हो सकता, वो आपका adjective भी हो सकता है। अब दोनों में डिफरेंस क्या होता है कि adjective क्या होता है और डिटरमिनर क्या होता है। अब हेडिंग डाल लेना, एक साइड adjective, दूसरी साइड डिटरमिनर। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। इस साइड आपको लिखना है adjective, इस साइड आपको लिखना है डिटरमिनर। पहला डिफरेंस क्या होता है दोनों में? adjective की आप डिग्री बना सकते हैं, या फिर adjective में आप आईएनजी जोड़ सकते हैं, या फिर ईडी वाला वर्ड भी आपका क्या हो सकता है, adjective हो सकता है। लेकिन डिटरमिनर के साथ ऐसा नहीं होता है। जैसे टॉल, टोलर, टोलेस्ट, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपने, आपको पता है मैंने दीज ले लिया, तो दीज का दीजर तो हो ही नहीं सकता, न तो इसकी डिग्री बनेगी, ना इसमें आईएनजी लगेगा और न ही ईडी। पहला डिफरेंस ये कहता है कि adjective में डिग्री होती है, डिटरमिनर में डिग्री नहीं होती। adjective में आईएनजी लग सकता है, ईडी भी लगाया जा सकता है, लेकिन डिटरमिनर के साथ ऐसा नहीं है। आईएनजी वाला समझते हैं एक बार। मैंने कहा it is a very interesting book. देखो भाई, बुक यहाँ पे नाउन है, कहा इट इज ए बुक। किसी ने पूछा व्हाट काइंड ऑफ बुक, किस प्रकार की पुस्तक है, महँगी है, सस्ती है, अच्छी है, बुरी है। रिप्लाई क्या आया? इंटरेस्टिंग। अभी इंटरेस्टिंग इस बुक को मॉडिफाई कर रहा है, मॉडिफाई कर रहा है तो क्या बन जाएगा आपका adjective. ये दोनों में डिफरेंस होता है। नेक्स्ट डिफरेंस क्या है, चलिए समझते हैं। दूसरा डिफरेंस क्या है, दूसरा डिफरेंस क्या कहता है कि जो adjective होता है उसको मॉडिफाई एडवर्ब करता है, लेकिन डिटरमिनर को कोई मॉडिफाई नहीं कर सकता है। जैसे very beautiful girl, girl noun है, नाउन को मॉडिफाई किया ब्यूटीफुल नहीं, adjective बनेगा। हाउ ब्यूटीफुल, कितनी सुंदर, रिप्लाई आया वेरी, तो वेरी क्या बन जाएगा? एडवर्ब। क्यों? किसको मॉडिफाई किया? adjective को। ये दूसरा डिफरेंस है। कहने का मतलब ये है कि एडवर्ब्स adjective को मॉडिफाई कर सकते हैं, लेकिन एडवर्ब्स डिटरमिनर को मॉडिफाई नहीं कर सकते। अगला, अगला डिफरेंस क्या है इसका? तीसरा difference, can be used with और विदाउट नाउन, लेकिन डिटरमिनर के साथ ऐसा नहीं है। इस पॉइंट को यहां समझते हैं। जैसे the man is poor, he is a poor man. This bike is my. देखो तीसरा डिफरेंस ये कहता है कि adjective का इस्तेमाल विद और विदाउट नाउन, कहने का मतलब adjective का इस्तेमाल नाउन के साथ भी हो सकता है और ये अकेला भी आ सकता है, लेकिन डिटरमिनर के साथ ऐसा नहीं है। जब भी डिटरमिनर आएगा वो नाउन के साथ ही आएगा, वो कभी अकेला नहीं आ सकता। जैसे The man is poor, ये आपकी वर्ब है, ये सब्जेक्ट है। ये पुअर जो है ना, ये मैन को मॉडिफाई कर रहा है, ये कॉम्प्लीमेंट है क्योंकि सेंटेंस को कंप्लीट कर रहा है, ऑब्जेक्ट नहीं है बल्कि कॉम्प्लीमेंट है, जो मैंने बेसिक चैप्टर के अंदर सिखाया था आपको। पुअर इसकी क्वालिटी है, ये क्या बनेगा? adjective. अब देखो adjective बिना नाउन के साथ आया है, इसका मतलब यही था कि adjective नाउन के साथ भी आ सकता है और अकेला भी आ सकता है। जैसे यहाँ पे नाउन है, यहाँ पे पुअर adjective है, ये नाउन के साथ आ गया और ये अकेला आ गया। सेंटेंस ये भी सही है और ये भी क्या है, सही है। This bike is my, my सिर्फ और सिर्फ क्या होता है, डिटरमिनर होता है, और डिटरमिनर कभी अकेला नहीं आ सकता। सेंटेंस क्या हो जाएगा, गलत। ठीक कैसे होगा, माई की जगह किसका इस्तेमाल करना पड़ेगा, माइन का। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ रहा होगा। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट। फोर्थ पॉइंट ये है, फोर्थ पॉइंट ये कहता है कि जो डिटरमिनर होता है उसका इस्तेमाल जनरली नाउन फ्रेज के पहले किया जाता है, यानी कि नाउन फ्रेज के शुरुआत में हमेशा डिटरमिनर का ही इस्तेमाल किया जाता है। जैसे बॉय नाउन है, ए क्या है आपका, डिटरमिनर है। वर्ड कितने हैं, दो, तो फ्रेज बनेगा ये। फ्रेज भी कौन सा, नाउन फ्रेज बनेगा। फिर आप कहोगे सर नाउन क्यों बनेगा, क्योंकि देखो फ्रेज क्या होता है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है, और उस ग्रुप ऑफ वर्ड्स में आपको ये देखना होता है कि कौन सा वर्ड मैन है। तो मैन इसमें क्या है, नाउन है, तो कैसा फ्रेज बनेगा, नाउन फ्रेज बनेगा। तो मैंने बताया कि जनरली डिटरमिनर का इस्तेमाल नाउन फ्रेज के शुरुआत में करते हैं, तो ये नाउन फ्रेज हुआ और नाउन फ्रेज के शुरुआत में किसका इस्तेमाल किया है, डिटरमिनर का। यहाँ भी देखिए आप, ये बॉय नाउन, ये adjective और ये आपका क्या है, डिटरमिनर। ये पूरा का पूरा नाउन फ्रेज है और नाउन फ्रेज के शुरुआत में किसका इस्तेमाल किया है, डिटरमिनर का। ये पूरा का पूरा नाउन फ्रेज है, इसके अंदर नाउन आया, adjective आया, एडवर्ब आया और लास्ट में ए आया। ए मैंने बताया आर्टिकल होता है और डिटरमिनर होता है। पूरा का पूरा नाउन फ्रेज बना और नाउन फ्रेज के शुरुआत में डिटरमिनर का इस्तेमाल किया गया है। एक बार फिर से मैं बताता हूँ सारी बातें, डिफरेंस क्या है। पहला डिफरेंस ये कहता है कि adjective की डिग्री बन सकती है लेकिन डिटरमिनर की डिग्री नहीं बन सकती है।
adjective को एडवर्ब मॉडिफाई कर सकता है, लेकिन डिटरमिनर को एडवर्ब मॉडिफाई नहीं कर सकता। तीसरा पॉइंट है कि adjective का इस्तेमाल सेंटेंस में नाउन के साथ भी कर सकते हैं और ये अकेला भी आ सकता है। और चार का जो पॉइंट है वो ये कहता है कि use at the beginning of a noun phrase. किसका इस्तेमाल? डिटरमिनर का, न कि adjective का। ये पॉइंट लिखना था मैंने यहाँ पे, लेकिन लिख दिया मैंने यहाँ पे ताकि मैं एग्जांपल दे सकूँ आपको। बस आपको ध्यान रखना है कि नाउन फ्रेज के शुरुआत में डिटरमिनर का इस्तेमाल किया जाता है। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। फिलहाल आज के लिए इतना ही, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। तब तक टेक केयर, गुड बाय।